हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही अमेजिंग से टिप्स। ये टिप्स आपके बहुत ज़्यादा काम में आने वाले हैं और वैसे भी नया साल आने वाला है तो उन सब के लिए पहले से ही प्रिपरेशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। तो चलिए चलते हैं हमारे पहले हैक की तरफ। तो जब सर्दियाँ ना आ चुकी हैं तो हमारे पास ये है कुछ आ, कह सकते हैं घर में डालने के लिए स्लीपर्स, और ये बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है घर के लिए स्पेशली, क्योंकि जब ठंड लगती है तो इनको यूज़ किया जाता है। तो ये हो रखे थे बहुत ज़्यादा गंदे, तो मैंने सोचा इनको बहुत अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। आपके साथ इसकी टिप भी मैं शेयर करने वाली हूँ। आपके घर में भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें आप साफ़ करना चाहते हैं तो आप सिर्फ दो चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। पहले तो यहाँ पर हम लेंगे सर्फ। सर्फ आप कोई सी भी ले सकते हैं जो आपके घर में यूज़ की जाती है। सेकंड यहाँ पर मैंने लिया है शैम्पू। तो ये सिर्फ दो चीज़ें ना हमारे जो स्लीपर्स हैं इनको चमका के रख देगी और बस आपको ना डिप करके रखना है। जितनी ज़्यादा देर के लिए आप डिप करेंगे उतना ज़्यादा इसमें से जो मैल और इसके ऊपर की गंदगी ना निकल जाएगी, क्योंकि ये वुलन कपड़े से ही बने होते हैं और उस वजह से आपको ना इसको थोड़ा सा डिप करना ही पड़ेगा ताकि बहुत अच्छा आपको रिज़ल्ट मिल सके। तो यहाँ पर मेरे स्लीपर्स थे और मेरे बच्चे के स्लीपर्स थे जो मेरा बेटा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ना बस उल्टा करके ना मैं डिप करके ऐसे ही छोड़ दूँगी। बस यहाँ पर अब हम इसको कम से कम मैं आधे घंटे के लिए छोड़ूंगी, तब तक आप कोई और काम कर सकते हैं। आधा घंटा हो चुका है। आधे घंटे के बाद स्लीपर्स ने ना अपनी जो मैल है वो छोड़नी शुरू कर दी। अब यहाँ पर आपको यूज़ करना है ब्रश। बहुत ज़्यादा ब्रश यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बट जो हल्का ब्रश होता है ना आप उसको ज़रूर यूज़ कीजिए। तो मेरे पास है ये वाला ब्रश जो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इसके ऊपर आप ना ओपन करके इसमें थोड़ी सर्फ वगैरह ऐड कर सकते हैं, बट अभी मैंने कुछ ऐड नहीं किया क्योंकि जो सर्फ और शैम्पू था ना वो स्लीपर्स ने अपने आप एब्जॉर्ब कर लिया है। बट जब हम इसको रगड़ेंगे ना तो इसमें से सारे की सारी मैल गंदगी निकल जाएगी, बहुत ईजीली साफ़ हो जाएगा। बस आपको थोड़ा सा यहाँ पर इसको जो है रब करने की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत ही अच्छे से ये तो साफ़ हो रहा है, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा। बस इसको ना डिप करके रखने में मुझे टाइम लगा, वैसे नहीं। आप देख सकते हैं एक जो है पेड़ कितना ज़्यादा अच्छे से साफ़ हो चुका है। ऐसे ही मैं अपने वाला जो स्लीपर है उसको भी साफ़ कर लूँगी। बस ये पानी दोबारा यूज़ नहीं कर पाएंगे, कोई और स्लीपर आप इसमें मत डालिएगा क्योंकि ऑलरेडी ये पानी बहुत ज़्यादा ना गंदा हो चुका है। स्लीपर से सारी गंदगी हमने रिमूव कर दी है। तो ये देखिए, ये है मेरा ब्लैक एंड वाइट और दूसरा तो बहुत ज़्यादा ही काला था, तो मैंने तो सबसे पहले उसको ही साफ़ करूँ। और अब आप इसको ना यूज़ कर सकते हैं इन विंटर्स के लिए। तो बहुत अच्छे से अंदर तक हम इसको जो है ले जाएंगे। जो नॉर्मल दूसरा ब्रश आता है ना बड़े वाला, वो हाथ में भी इतना ज़्यादा हॉट नहीं होता और जब आप उससे रब करते हैं तो आपके हाथ भी दर्द करने लग जाते हैं। तो मुझे ये ब्रश बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव लगा। बस अब हम क्या करेंगे, अच्छे से नॉर्मल पानी से वॉश कर देंगे। वॉश करने के बाद इसको सुखाने का जो टाइम था ना वो मुझे ज़्यादा लगा, क्योंकि धूप में इसको रखना पड़ेगा। ये रात हो चुकी थी, फिर हमने ना इसको धूप में जाकर मैंने रखा, तो फिर आप देखेंगे कि एक दिन में ये अच्छे से साफ़ हो जाएंगे, मतलब कि सूख जाएंगे, फिर आप इसको वियर कर सकते हैं। तो ये छोटा सा टिप था, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। और अब आती है सेकेंड टिप की बारी। सेकेंड टिप है मेथी से रिलेटेड। अब आ चुकी है विंटर, तो विंटर में हरी हरी जो सब्जियां हैं आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगी। तो हम जो है मैं अपनी सासू माँ के साथ रात में ये टिप शूट कर रही हूँ। हमने सोचा मेथी भी तोड़ लेते हैं और इसके गुण भी आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। मेथी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होती है और वैसे भी ये विंटर के सीज़न में किफ़ायती भी पड़ती है। आप इसको जो है मक्की के आटे में, गेहूं के आटे में, कहीं पर भी इसको अच्छे से जो है गूंद सकते हैं। तो मेरी टिप जो है ना, इसको आप नमक वाले पानी में धोएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया जो है रिज़ल्ट मिलेंगे। इसके ऊपर से जो भी कीड़े मकोड़े या बैक्टीरिया वगैरह होंगे, धूल गंदगी, वो सारी इसकी सारी निकल जाएगी। सभी के घर में बेकिंग सोडा अवेलेबल नहीं होता है, तो मैं तो ज़्यादा कोशिश करती हूँ विनेगर वगैरह में इन चीज़ों को धोने की, चाहे कोई भी सब्ज़ी मार्केट से आए। अगर कुछ भी नहीं है तो आप नॉर्मल जो नमक या हल्दी डालकर ना इन सभी चीज़ों को धो सकते हैं। ये तो रही मेरी पहली टिप। अब मैं आपके साथ शेयर करूंगी इसकी दूसरी टिप की, वो है हमारे जो जो कि है जो मेथी जब भी हम लेकर आते हैं, जो स्पेशली अभी वाली मेथी आ रही है ना, उसमें ये छोटे छोटे फ्लावर्स हैं। आप इसको जो है ज़रूर मेथी में इस्तेमाल कीजिएगा। इसके भी अपने गुण होते हैं, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है। तो इन ये येलो येलो फूलों को भी इसमें ज़रूर रखिएगा। अब बात कर लेते हैं हमारे तीसरे है कि अगर आपके घर में पान का पत्ता यूज़ करते हैं और वो सूख जाता है ना, तो आप उसको नॉर्मल जो पानी आता है ना, ठंडा नहीं, नॉर्मल जो पानी आता है गुनगुना कर लीजिए, उसमें आप इसको डिप करके रखिए और उसके बाद इसका पानी निकालने के लिए आप इसको रख सकते हैं थोड़ी देर के लिए तवे के ऊपर, तब आप इसका इस्तेमाल कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं खीर की। तो यहाँ पर खीर बिल्कुल मार्केट जैसी बनाने के लिए और सिर्फ आधे घंटे में इसको तैयार करने के लिए मेरी कुछ टिप्स हैं। सबसे पहले तो कुकर में ना जो पा, पानी डालकर हम क्या करेंगे, चावलों को जो एक दो सीटी लगवा लेंगे। तो यहाँ तो एक दो से ज़्यादा हमने तीन सीटी लगवा ली थी, क्योंकि खीर का हमें आया था एकदम से ऑर्डर की हमें खीर बनवानी है। तो उसके बाद हमारे घर में जो एक कनी वाले चावल होते हैं ना, जो चावल का हम कहते हैं कि टूटे हुए चावल, उससे वैसे बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है, तो वो घर में अवेलेबल नहीं थे।
अच्छे से तीन सीटी लगवाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे दूध को। दूध यहाँ पर अच्छे से हमने डाल दिया है और इसको हेल्दी बनाने के लिए यहाँ पर हमने मिश्री ऐड कर दी है। बस अब हम क्या करेंगे, इसको मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे। वैसे तो अभी भी सीटी लग सकती है, बट आपको लगता है कि सीटी से ज़्यादा दूध वगैरह बाहर आएगा ना, तो इसको आप हल्की सी लिड लगाकर इसमें डाल दीजिए। तो 20 मिनट के लिए हमने मीडियम फ्लेम पर इसको छोड़ दिया। उसके बाद सबसे एंड में आप इसमें ऐड करेंगे मिल्क पाउडर। इलायची भी हमने डाली थी, वो मैं दिखाना भूल गई शूट करते टाइम। तो ये है मिल्क पाउडर, वाइटनर नहीं है बिल्कुल भी, ये है प्रॉपरली मिल्क पाउडर जो कि आपकी खीर को बनाएगा बिल्कुल मार्केट जैसा ही। अच्छे से ये बिल्कुल डलियाँ छोड़ देगा, क्योंकि गरम गरम सी खीर थी इस वजह से। हल्का सा ही दो मिनट सेक लगने के बाद ये जो खीर है ना, इसमें सारे का सारा मिल्क पाउडर एब्जॉर्ब हो जाएगा। और ये देखिए कितनी गाढ़ी हो चुकी है। दस मिनट के लिए मैंने इसको इसके साथ जो है मीडियम फ्लेम पर हमने पकने के लिए छोड़ा। और अब हम क्या करेंगे, एक जो है कोई भी घोटना ले सकते हैं, जैसे कि आप साग को अच्छे से जो है क्रश करते हैं तो आप मोल्ड जो भी यूज़ करते हैं आप उसका यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए बिल्कुल मार्केट जैसी खीर बनी है। जब हम रेस्टोरेंट वगैरह में जाते हैं और उसके बाद खीर मांगते हैं ना, बिल्कुल वैसी बनी है। तो यहाँ पर मैंने किसी भी बादाम वगैरह का यूज़ नहीं किया है, ऑलरेडी बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। आप इसमें से ऊपर कुछ भी चीज़ को पोर कर सकते हैं, क्योंकि हमने ये बिल्कुल एट द पॉइंट बनाई थी, तो हमने अभी इसको खाना ही है, तो यहाँ पर मैंने इसको शूट भी कर लिया। तो यहाँ पर एवोकाडो से रिलेटेड मैंने एक हैक शेयर किया है। कई बार क्या होता है ना, क्योंकि हमारी मार्केट में इजीली एवोकाडो अवेलेबल नहीं है, तो हमें इसे ब्लिंकिट या बिग बास्केट जो भी आपके पास ऐप है उससे मंगवाना पड़ता है। तो पिछली बार जब आया था ना एवोकाडो, तो वो भी कच्चा था, तो मैंने उसकी तो एक चटनी बना ली। तो अब मैंने बच्चों के लिए स्पेशली मंगवाया है, अभी भी कच्चा आया है, बहुत ज़्यादा कच्चा नहीं है, बट मैंने ये देखा कि अच्छे से ना ये दब नहीं रहा था, तो ये हल्का सा और इसको ब्लैक करने के लिए मैंने इसको एक दो दिन के लिए ऐसे ही पैक करके रख देना है। दो दिन के बाद मैं फिर से आपके साथ टिप शेयर करूँगी कि दो सबसे पहले इसको ना हम क्या करेंगे, किसी भी आप कपड़े में या किस पॉलीथीन में भी आप इसको जो है ढक कर रख सकते हैं। तो मेरे पास ये कपड़े वाला ही पॉलीथीन था, तो मैं मैंने क्या किया, इसके बीच में हम इसको डाल देंगे। और रखना कहाँ है, रखना इसको है बिल्कुल आप जैसे ड्राई प्लेस पर रखना है, जहाँ पर जो बहुत ज़्यादा ना गीलापन ना रहता हो। तो मैंने इसको किसी ड्राई प्लेस में रख देना है। तो बस इसी जो कंटेनर में जिसमें आया है उसी में हम इसको डाल कर ना रख देंगे। और दो दिन के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि ये जो एवोकाडो है ये कौन सी शेप में है। आपको पता है एवोकाडो बहुत महंगे आते हैं, तो इसको पकाना बहुत ज़रूरी है। अब बढ़ते हैं हमारे अगले हैक की तरफ। अगला हैक है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी। जैसे हमारे घर में दूध वगैरह होते हैं ना, और आपको कहीं जाना है और लगता है कि दूध ज़्यादा दिन के लिए नहीं रहेगा, तो दूध जो है उसकी शेल्फ़ लाइफ को बढ़ाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, इलायची का यूज़ कर सकते हैं। दूध को बॉईल कर लीजिए और उसके बाद ना आप इसमें एक दो इलायची डाल दीजिए। इससे क्या होगा ना, जो दूध है बहुत ज़्यादा लंबे समय तक स्टे रहेगा। तो जब भी आपको कोई ऐसी जगह पर जाना है जहाँ पर आपको लगता है कि दूध हमें घर पर आकर चाहिए बट लग भी आपको तीन चार दिन जाएँगे, तब आप फ्रिज में ये वाला हैक ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर कुछ इलायची का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक इलायची आप उसको तोड़ कर ना उसके कुछ दाने डाल दीजिए और छिलके समेत आप इसमें पोर कर सकते हैं। अभी तो हमें कहीं नहीं जाना, सिर्फ मैं आपको दिखा रही हूँ। फिर भी एक इलायची जो है इसमें मैं रहने देती हूँ, क्योंकि इलायची ना दूध को ख़राब करती है, कुछ भी नहीं करती। अगर ये बीच में रहेगी तब भी इसका कुछ भी नहीं होगा। तो आप इसको ट्राई आउट ज़रूर कीजिए। अब बात कर लेते हैं रोटन बनाना की, <laughs> यानी कि जो हम घर में बनानास वगैरह लेकर आते हैं तो बहुत जल्दी दो एक दो दिन के बाद ही ना जैसे बनाना ख़राब होने शुरू हो जाते हैं। तो इसकी जो स्टेम होती है, जो इसकी जड़ होती है ना, उसके ऊपर आपको ना एक ट्राई करना है कि आप इसको किसी भी चीज़ से बंद कीजिए। यहाँ पर मैं ना यूज़ करूँगी एलुमिनियम फॉयल का। एलुमिनियम फॉयल से जो एयर होती है बहुत ज़्यादा ना आपको पता है कि क्रॉस वगैरह नहीं होती है और उसकी वजह से नमी नहीं आती और ये जो स्टेम है बिल्कुल एज इट इज़ ही बनी रहती है। और यहाँ पर जो है ये वीडियो मैंने शूट की थी दो दिन पहले, दो दिन के बाद भी ना बनानास बिल्कुल ऐसे ही ऐसे हैं और बहुत ही ज़्यादा ना आपको एक लगेगा कि बनाना की जो टाइमिंग है ना वो रुक सी गई है। तो जब भी आप बनाना वगैरह लेकर आएँ और बहुत जल्दी आपको नहीं खाने हैं तो आप ये वाला हैक ट्राई आउट ज़रूर कीजिएगा। बच्चों हो या बड़े, ज़्यादातर तो बच्चों की ये मैं लेकर आई हूँ कि मेमोरी पावर को बढ़ाने के लिए, बूढ़ों की मेमोरी पावर को बढ़ाने के लिए एक नुस्खा सा आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसमें आपको कुछ मिश्री लेनी है, कुछ बादाम लेने हैं और थोड़ा सा यहाँ पर आपको लेनी है सौंफ। तीनों चीज़ें विंटर के सीज़न में तो आपको पता है आप बादाम को बिना भिगोए भी खाएंगे तब भी आपके लिए इफ़ेक्टिव रहेंगे। बट जो है इसको बच्चों को या महिलाएं जो खाएं इसको भिगो कर ही खाएं, ज़्यादा बढ़िया रहेगा क्योंकि इनकी तासीर होती है गर्म। विंटर के लिए स्पेशली बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहता है। बच्चों को दे सकते हैं आप इसको पीस कर दूध के साथ, इससे बढ़ती है मेमोरी पावर। अगर बच्चे पढ़ते हैं और उनका पढ़ने में मन नहीं लगता तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए। और वैसे भी मिश्री मीठी होती है, सौंफ भी मीठी होती है, बादाम तो बच्चे जो है भाग भाग कर खाते हैं, तो आप इसका पाउडर बनाकर बच्चों को दे सकते हैं। और बहुत ही ज़्यादा ये छोटा सा हैक है बट आपके बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है क्योंकि आगे आने वाले हैं बच्चों के एग्ज़ाम्स। एग्ज़ाम से पहले आप इसको ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिए।
तो चलिए अब बढ़ते हैं हमारे सेकंड हैक की तरफ। आजकल ना मौसम चेंज हो रहा है तो आपको एक चीज़ जो है अपने घर पे ज़रूर रखनी है, जो कि है गिलोय। जी हाँ, गिलोय की आप टैबलेट्स भी ले सकते हैं और यहाँ पर एक जो है टहनी आती है वो ले सकते हैं। तो मैंने इसको तो ऑनलाइन वैसे परचेज़ किया था, हमारे जो है आसपास नहीं मिलती है, तो ऑनलाइन में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आई। और यहाँ पर जो अगर बच्चे को बुखार है, जैसे छोटा बच्चा है तो आप कम मात्रा में देंगे आधा चम्मच, और पाँच साल से थोड़ा बड़ा बच्चा है एक से दो चम्मच आप दे सकते हैं गिलोय का पानी। यकीन मानिए इससे मेरे जो बेटा है उसका जो है बुखार उतर गया, उसको बहुत ज़्यादा जो है तेज़ फीवर था, जैसे वायरल फीवर होता है, इतनी जो है टैबलेट्स देने के बाद भी उसको बुखार नहीं उतरा और गिलोय से उतर गया। वैसे आप इसको एक बार डॉक्टर से, आयुर्वेदिक डॉक्टर से परामर्श भी कर सकते हैं, बट मुझे बहुत ज़्यादा इससे अमेजिंग रिजल्ट मिले थे, तो मैंने सोचा आपके साथ ये छोटा सा हैक ज़रूर ट्राई करूँ। और मैं हफ्ते में एक बार ज़रूर गिलोय का पानी जो बच्चों को दे देती हूँ, अपने बेटे को दे देती हूँ। तो एक से दो चम्मच ही देना होता है, बहुत ज़्यादा नहीं देना, तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। अगला है कि बच्चों से रिलेटेड विंटर आ चुकी हैं, वैसे तो इसको सर्दियाँ गर्मियाँ दे सकते हैं। बच्चों के दिमाग को तेज़ करने के लिए और उनकी जो है पढ़ाई में मन लगा रहे उसके लिए आपको ना अखरोट और बादाम जो है आपने सुने होंगे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहते हैं। पर जब भी क्या होता है ना, बादाम अखरोट कोई कुछ भी हो ना, हम उसको डायरेक्टली भिगो देते हैं, बट डायरेक्टली भिगोने से पहले ना आप उसको अच्छे से एक बार वॉश ज़रूर कीजिएगा। जैसे कि अभी मैंने हल्का सा ना जो है गर्म पानी लिया और उसमें जो है बादाम और अखरोट को रख दिया। थोड़ा सा इसको ना हम स्क्रब करेंगे तो बहुत ज़्यादा ना इसमें से एक गंदगी सी कह सकते हैं, या फिर ना कई बार क्या होता है ना हाथ वगैरह बहुत ज़्यादा लगे होते हैं जब इनकी पैकिंग हो रखी होती है, तो उसकी डर्ट वगैरह निकालने के लिए एक से दो पानी में ज़रूर वॉश करती हूँ। और यहाँ पर मैं दूसरे पानी में वॉश करके फिर से आपके सामने लेकर आऊँगी। फिर आप क्या करेंगे, इसको नॉर्मल वाले पानी में जो है डिप करके रख देंगे। इससे जो है इसकी डर्ट निकल जाएगी और बच्चों को आप दे सकते हैं।
है माइक्रोफाइबर क्लॉथ आता है। अब मैं इसको टाइल टाइल क्लीनिंग क्लॉथ भी बोल देती हूँ, क्योंकि इससे मैं अपने जो गैस स्टोव है उसको भी साफ़ कर लेती हूँ, टाइल्स वगैरह भी साफ़ कर लेते हैं, जो किचन की आती है शेल्फ, ये सारी चीज़ें बस यही साफ़ करती हूँ इससे। तो इसको तो मैं मल्टीपर्पज़ क्लॉथ भी बोल देती हूँ, बट इसको ना क्लीन करना भी उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एक माइक्रोफाइबर क्लॉथ या टाइल क्लीनिंग क्लॉथ ना चलता है मेरे हिसाब से 10 से 15 दिन चल जाता है, पर 10-15 दिन में उसके बीच में बैक्टीरिया वगैरह भी आ जाते हैं बार बार यूज़ करने की वजह से। तो इसके लिए आपको क्या करना है, पानी लेना है, बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर डाल देना है। एक बार इसको ज़रूर जो है कर लेना चाहिए हफ्ते के बाद, वन वीक के बाद। और अब हम क्या करेंगे, इसको सिर्फ बॉईल करना है। बॉईल करने से इसमें से जो सारे के सारे तत्व हैं, जो कि बैक्टीरिया वगैरह हैं, बहुत ज़्यादा आपको लगता है गंदा हो रखा है, तो वो सारी चीज़ें ना साफ़ हो जाएंगी।
अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको मैंने ना नॉर्मल विम बार से ही साफ़ कर लिया और ये देखिए सुखा अगर आपके पास लेकर आई हूँ, दोबारा से वैसे ही क्लीन हो चुका है, बट ये जो दाग है ये नहीं जाएगा क्योंकि ये ऑयल वाला दाग ना छप जाता है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगला है कि हमारा जब भी हम कोई भी फ्रूट वगैरह लेकर आते हैं ना, तो मैं कोशिश करती हूँ जब भी मैं ज़्यादा फ्रूट लेकर आऊँ, वैसे तो मैंने पपाया, एप्पल के साथ बनाना, ये सारी चीज़ें मैं इकट्ठी लेकर आती हूँ, उसके साथ नारियल ज़रूर रखती हूँ। नारियल रखने से ना फ्रूट्स के बीच में जो फ्रूट की शेल्फ़ लाइफ है वो बढ़ जाती है। तो आप भी कोशिश कीजिए जब भी आप इकट्ठे फ्रूट लेकर आएँ उसमें से एक नारियल ज़रूर लेकर आएँ और उसको आप अपने फ्रूट के साथ रख दीजिए। अगला हैक होने वाला है जब भी आपके घर में आ, कुछ छोटी-छोटी चीज़ें बनती हैं, जैसे कि ना मेरे को पसंद है मूंग दाल की चाट, इसको स्प्राउट करके खाऊं या इसको बॉईल करके खाऊं, वेट लॉस के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है क्योंकि अब आजकल मैं अपना वेट लॉस भी साथ के साथ ही कर रही हूँ। अगर आपने मेरा दूसरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, वहाँ पर मैं वेट लॉस की छोटे-छोटे शॉर्ट्स वीडियो डालती रहती हूँ। तो ये जो है मुझे पसंद है, तो मैं क्या करती हूँ, छोटे-छोटे जो बाउल आते हैं ना स्पेशली कांच के, उसमें मैं इसको डिप करके रख देती हूँ। जो कांच के बाउल मैंने देखे हैं प्लास्टिक से ज़्यादा एक तो हमारी हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं, सेकंड उसमें ना चीज़ ज़्यादा टाइम के लिए फ्रेश रहती है। तो अब हम क्या करेंगे, एक साइड तो मैंने मूंग दाल डाल दी क्योंकि वो अमाउंट में थोड़ी थी, कम थी, तो एक साइड ना मैं डाल रही हूँ काले चने। काले चने जो है ना मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं और काले चने ही की ही चाट वो खाना पसंद करते हैं। तो मैं क्या करती हूँ कि ये छोटे-छोटे बाउल जो कांच के होते हैं इन्हीं में मैं वो डाल लेती हूँ। तो मुझे जो है ये थोड़ी-थोड़ी चीज़ें ना बहुत बड़े बहुत बड़े-बड़े कंटेनर्स में ना रखने नहीं चाहिए, छोटे-छोटे कंटेनर्स में आप राख डाल कर रख सकते हैं, जिससे आपकी ना किचन की स्पेस भी ऑक्यूपाई हो जाएगी बहुत अच्छे से। उसके बाद आप जो है इसको बॉईल कर लीजिए, चाट बनाइए, स्प्राउट बनाइए, ये आपके ऊपर है। अगला हैक ना मैं बताने वाली हूँ, अभी मैंने आपको बताया ना मैं वेट लॉस के ऊपर हूँ, तो मैंने ये मल्टी ग्रेन का आटा है जिसमें बहुत सारे आटे, ज्वार, बाजरा, जौ और बहुत सारे इसमें जो है आटे थे, ये खुद भी पिसवाया हुआ है, कुछ मैं पैकेट्स भी ले आती हूँ। तो इसको ना शुरू शुरू में मुझे बनाना नहीं आता था, तो मैंने क्या किया, सबसे पहले तो गर्म पानी लिया, इतना भी गर्म नहीं कि उंगली जो है सड़ जाए, मतलब कि नॉर्मल वार्म वाटर से आपको थोड़ा गर्म ही लेना है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैं चम्मच की हेल्प से इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ना इसको आटे गूंदने की जो है प्रोसेस करेंगे। तो अगर आप भी जो वेट लॉस करना चाहते हो तो ऐसे आट, आटे आपको मिल जाएंगे और अगर आप उसको गर्म पानी में जो है अच्छे से मिक्स करेंगे, गर्म पानी में आटा गूंथेंगे ना, तो वो बिल्कुल रोटी जैसा ही हो जाता है, बिल्कुल बिलता भी है, रोटी उसकी थोड़ी सी फूलती भी है, मैंने देखा है। तो आप ना ये आटे को पहले तो अच्छे से पानी डालिए, उसके बाद आपको जब लगे ना थोड़ा सेट हो गया है, तब आप क्या करेंगे, अपने हाथों से इसका जो है एक डो लगा लेंगे। हल्का सा गर्म लगा मुझे हाथों में, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं है कि मैं ना गूंथ पाऊँ, थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी ऐड करती जाऊँगी और इसका बहुत अच्छा सा डो लगाएंगे।
अगर आपने पहले ही इसका डो हार्ड लगाया ना तो ये आटे की रोटी बिल्कुल नहीं मिलेगी, चिपक जाएगी और फिर आप फ्रस्ट्रेट भी हो सकते हैं, क्योंकि शुरू में मुझे नहीं पता था इसको कैसे बेलते हैं, बट अब तो ये मेरी रूटीन में शामिल है तो मैं बिल्कुल जैसे मुझे चाहिए ना मैं वैसे आटा गूंथ लेती हूँ। इवन कि इसी आटे में मैं आलू भरकर भी कई बार खा लेती हूँ, मूली भरकर खा लेती हूँ, जैसे कि जो स्टफ्ड पराठे आते हैं बिल्कुल वैसे बना लेती हूँ बिना घी के। तो अभी हम इसकी सिर्फ नॉर्मल रोटी बनाएंगे। अभी मैं आपको ना सोयाबीन यहाँ पर मैंने क्रश करके रखी है, वो हम इसमें डाल देंगे। दस मिनट के लिए इसको रखना बहुत ज़रूरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो यहाँ पर मैंने दो लोई बनाई है, एक लोई मेरी सासू माँ के लिए, एक लोई मेरे लिए, क्योंकि एक ही बार जो क्योंकि एक ही पराठा मुझे खाना होता है तो वैसी तरह की मैं लोई बना लेती हूँ। इसमें मैंने डाला है स्टफ्ड क्रश किए हुए सोयाबीन उबाल कर, और आपको मैं सिर्फ ये दिखाना चाहती हूँ कि आप इसमें ना कोई भी चीज़ भरकर एज अ स्टफ्ड भी बना सकते हैं, आपको बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। चाहे आप प्याज डाल लीजिए, आलू डाल लीजिए, पनीर डाल लीजिए, टोफू, जो भी आपको लगता है कि आप इसमें भरकर खाना चाहते हैं। बिल्कुल गेहूँ वाली रोटी की तरह ये रोटी बनेगी। वह हल्की फुल्की टूटती है वो आपको देख लेना है, बहुत ज़्यादा भी नहीं टूटती। बस अब हम क्या करेंगे, इसको बेल लेंगे। वैसे तो बहुत अच्छे से ये गोलाई में बिल रही है, हाँ गोल गोल ये साइडों में नहीं होगी क्योंकि इसमें ग्लूटन नहीं होता। तो अच्छे से बेल लेंगे। बस यहाँ पर तवा गर्म है, तवे के ऊपर डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको डाल दूँगी। साइड बाय साइड मेरी सासू माँ अपने जो और काम कर रहे थे, नमक की थैली से नमक डाल रहे थे। तो ये सारी चीज़ें ना साइड बाय साइड चलती रहती हैं। तो हमारे घर में जब मैं शूट भी कर रही हूँ या कुछ भी, तो साइड बाय साइड सासू माँ कुछ ना कुछ जो है मेरी हेल्प करते रहते हैं। हेल्प करने से ही सब कुछ सही भी लगता है, ऐसे अपनापन सा लगता है। तो अभी मैं इसको क्या करूँगी, मेरे से ना सासू माँ से बात करते करते मेरी रोटी खुद की ही जल गई। चलो कोई बात नहीं। तो यहाँ पर यहाँ इसको ना हल्का सा फुला लेते हैं। तो रोटी वैसे तो बहुत अच्छे से बन चुकी है। इसके ऊपर आप देसी घी लगाइए, मक्खन लगाइए और उसके बाद किसी भी सब्जी के साथ साथ ना आप इसको या दही के साथ खा सकते हैं। स्टफ्ड है तो आप दही के साथ खा सकते हैं, नहीं है तो आप इसके साथ सब्जी ले सकते हैं। मैं ज़्यादातर इसको दोपहर में खाना पसंद करती हूँ, रात के टाइम ओट्स वगैरह ले लेती हूँ कोई भी सब्जी के साथ। तो मुझे बताइएगा कि आपको ये जो है ट्रिक कैसी लगी, क्योंकि मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। तो यहाँ पर बच्चों की बच्चे के लिए भी यहाँ पर दो रोटी मैंने बना दी है साइड बाय साइड, क्योंकि तवा गर्म था तो उसको भूख लगी थी। मैंने सोचा कि चलो मैं अभी बना ही देती हूँ इसकी। तो इसको भी हम क्या है, जब भी मैं कोशिश करती हूँ कि बहुत ज़्यादा जब ना गेस्ट आ जाते हैं तब तवे पर रोटी जो है सेकना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। बट जब आप घर के लिए बनाते हैं ना, जब आपको पता है कि आपको गिने चुने फुलके बनाने हैं, तो आप कोशिश कीजिए कि उसको जो है किसी जैसे कपड़े के साथ, साफ़ कपड़े के साथ तवे के ऊपर ही सेकिए।
इससे क्या होगा ना, बच्चों को गैस की दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि शुरू में बच्चे को कॉन्स्टिपेशन रहता था। हम क्या करते थे, जल्दी जल्दी में गैस के ऊपर बना दी। तब आप ये वाली ट्रिक अपना सकते हैं कि आप तवे के ऊपर इसको बनाइए, वैसी नहीं आएगी बिल्कुल, मुझे पता है कि बिल्कुल फूल जाती है जब हम गैस के ऊपर बनाते हैं, बट अंदर से वो कच्ची रहती है। जब हम तवे पर बनाते हैं ना, तो जो रोटी फूलती है ना, जो रोटी बनती है वो अंदर तक पक जाती है। और वैसे भी जो है हमारे चूल्हों वगैरह पर रोटी जो है आग में सिक जाती थी। अब तो आपको पता है गैस सिलेंडर वगैरह की जो गैस होती है वो सही नहीं होती, गैस वगैरह करती है बच्चों को। तो ये छोटे-छोटे tricks हमारे घर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। तो सेकंड रोटी भी मैंने यहाँ पर बना दी है। तो फटाफट से ये रोटी बनाने के बाद चलते हैं हमारे अगले हैक की तरफ, जो कि आपका वेट कर रहा है। बहुत ही ज़्यादा जो है अच्छा हैक है। मैं साइड बाय साइड ना जो जो चीज़ निकालती हूँ वो साइड बाय साइड रखती भी जाती हूँ ताकि कोई दिक्कत ना आए। अगला हैक ना ये छोटा सा है, जो हमारे केले के छिलके होते हैं ना, हम क्या करते हैं इनको फेंक देते हैं। मेरे पास छोटा सा था, इससे ना आप अपने फेस के लिए एक स्क्रब तैयार कर सकते हैं। जी हाँ, इतनी बढ़िया ये स्क्रब होने वाली है, क्योंकि हम क्या इसको ना डायरेक्टली मिक्सी में पीस सकते हैं, बट इसको हल्का सा ना बॉईल देना ज़रूरी है। तो पानी में बॉईल की जगह यहाँ पर आप दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑलरेडी मेरे से थोड़ा सा दूध तवे पर डला हुआ था, थोड़ा सा और डाल दूँगी। और इसमें आप हल्दी डाल सकते हैं, आप अपने हिसाब से इसमें जो भी चीज़ें डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। बेसन आप बिल्कुल नहीं इसके साथ डालेंगे क्योंकि वो फूल जाएगा, वो हम बाद में करेंगे। एक से दो बॉयल इसको हम दे देंगे। इससे क्या होगा ना, जो केले के छिलका है वो हल्का सा उबल जाएगा और आपको उसको पीसने में दिक्कत नहीं आएगी डायरेक्टली। नहीं तो जो पीसीज होते हैं ना वो बिल्कुल नहीं जो है पिसते हैं हमारे मिक्सी जार में। तो उससे पहले आप इसको ये जो चीज़ है ना इसको अच्छे से बना लेंगे। आपके फेस पर, आपके हाथों पे भी जो टैनिंग है ना और वो बिल्कुल छूमंतर हो जाएगी। साइड बाय साइड आपको एक न्यू नेचुरल सा ग्लो मिलेगा। यहाँ पर मैंने उबाल लिया है इसको, अब थोड़ा सा ठंडा करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हल्का सा ठंडा होने पर यहाँ पर मिक्सी जार में मैंने इसको ट्रांसफ़र कर लिया है। और अब हम इसमें ना जो थोड़ी थोड़ी चीज़ें ऐड करेंगे, क्योंकि एक ही बार का बनाइएगा, जितना अपने फेस पर लगाना है उतना बनाकर नहीं रखना है इसको। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने दूध पोर कर दिया है, आप चाहें तो एलोवेरा जेल भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने राइस का पाउडर डाला है, चावल का आटा, आप बेसन भी डाल सकते हैं। एलोवेरा जेल भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये एक जो है पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है। देखिए बिल्कुल आप इसमें ना केले को इमेजिन भी नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर मैं इसको छानूंगी भी नहीं क्योंकि हमने केले को पहले बॉईल कर लिया था। बस अब क्या करना है, अपने हाथों पर लगाइए, अपने पैरों पर लगाइए और बिल्कुल ना टैन फ्री हो जाइए। छोटा सा हैक है बट आपके काम के आने वाला है, क्योंकि जो केले के छिलके होते हैं ना, वैसे तो उनको खाना भी कहते हैं कि उसको खा भी लेना चाहिए, उससे जो कब्ज की दिक्कत बिल्कुल छूमंतर हो जाती है।
बट उसको फेस पर लगाना भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो ये छोटा सा हैक था, ब्यूटी हैक, और इसके बिना मेरी वीडियो हो ही नहीं सकती क्योंकि मुझे ब्यूटी हैक करना बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर आपने मेरे वो वाला चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो ज़रूर कीजिएगा, वहाँ पर मैं टिप्स भी देती हूँ, शॉर्ट वीडियो है और व्लॉग है, वो ऑल इन वन चैनल मैंने बना रखा है, ज़रूर देखिएगा उसको। अब बात कर लेते हैं ये जो है बेसन के चीले की। बेसन का चीला ऑलरेडी मैंने बहुत बार आपके साथ शेयर किया हुआ है। मैंने वैसे इसमें ब्रोकली, मशरूम, बेल पेपर जो रेड और हमारे येलो होते हैं वो पीस कर इसमें डाल रखे हैं, कट करके छोटा छोटा। तो आप ना इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट है वो है इसमें ना आलू आप क्रश करके ज़रूर डालिए। आलू के से ना बच्चों को एक तो टेस्ट आता है और जो बेसन का चीला थोड़ा सा ना आपने देखा होगा ना रफ सा हो जाता है। हाँ, मैंने बहुत बार इस चीज़ को नोटिस किया है। तो उससे क्या होगा ना, रफ़ नहीं होगा और बच्चों को बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगेगा। और वैसे भी कई बार मैं क्या करती हूँ, मलाई वगैरह डाल देती हूँ जो चीले के अंदर ही बच्चों को बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है। चीज़ वगैरह मैं प्रेफर नहीं करती, हाँ पनीर वगैरह मैं डाल लेती हूँ। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और आप इसमें जो है वाइट सीड्स ज़रूर डालिएगा, सेसमे सीड्स, और काली मिर्च यहाँ पर मैंने कूट कर डाली है। यहाँ पर ब्लैक सेसमी सीड्स भी डाल सकते हैं, उसमें आयरन की बहुत ज़्यादा जो है उसमें रिच होता है। बच्चों की घर में बच्चे हैं तो इस वजह से मुझे वो वो चीज़ें पता है जिसमें आयरन, कैल्शियम और ये सारी चीज़ें होती हैं। तो मैं कोशिश करती हूँ कोई एक ऐसी चीज़ बनाऊँ जिसमें ना वो सारी चीज़ें डल जाएँ। तो मुझे चीला हो गया, पराठे हो गए, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि बच्चे ना इसमें ढूंढ ढूंढ कर ना निकाल नहीं पाएंगे, वो चीले के साथ सारा खा जाएंगे। और स्टफ्ड पराठे में भी वो आप चीज़ें डाल सकते हैं। सब्जियों में वो नखरे करते हैं, मुझे पता है। दस मिनट के बाद यहाँ पर जो है बिल्कुल अच्छे से बेसन का चीला बनकर रेडी है। बस अब हम क्या करेंगे, इसको पोर कर देंगे। और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। देसी घी मैंने हल्का सा लगाया है चारों तरफ ब्रश की हेल्प से। और अब हम क्या करेंगे, हल्का सा इसको उतारना शुरू करते हैं क्योंकि इसमें मैंने मलाई डाल दी थी बच्चे वाले में अलग से, हम जो खाएंगे उसमें मलाई वगैरह नहीं डाली है मैंने। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा हमारा चीला बनकर तैयार है, अमेजिंग सा बना है ना। और अब मैं आपके साथ एक और टिप इसके साथ शेयर करने वाली हूँ, वो है आप ना अभी चल रही हैं, बरसात का मौसम है जो है तो आप ना दही अवॉइड कीजिए, उसकी जगह पर मलाई ले सकते हैं। मैं प्रेफर करती हूँ कि बच्चे को सॉस भी ना दूँ मार्केट वाली। उम्मीद है सारे हैक्स में से कोई ना कोई हैक आपको ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।